तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त पर्दीप को बढ़े आपका इस वागत है जिसकार को नाम है आपकी फर्माइश दोस्तों आपकी फर्माइश में पैसे अजम मनाएंगे लिटी चोखा बनाइंगे और करीब आदा कि लुए आर वहान एक होन रख दिया है और वी च्तित्र अलवा हम चाहिए डालने वालगास सोड़ा है अधाप कि एक चमच जो है यह सोड़ा दाल देंगे नमक दाल देंगे आदा चमच आजवाइन दालेंगे इसके वाद इसमें तीन चमच जो है करीब ऑईल दालेंगे अब इसको हम मिलाएंगे अच्छी से कि मिल चुका अच्छी से अब इसमें देने देरे पानी आइड करेंगे और गूतेंगे कि दोस्तों यहां पाइड में गूत दिया हूं अब इसको हम गीले कपड़े से ड़क देंगे 20 मिनिट के लिए कि अब हम तयारी करेंगे लिट्टी के अंदर बढ़ने के लिए मसाला तो चलिए उसको बराते हैं कि अगे दोगोड़ा जो तो लिट्टी के लिए जो समद डालें बारने के लिए तो उसकी लिए हम सबसे पहले डालेंगे विप्समेश चौई इसके बाद हम दालेंगे इतने जीरा इसके दालेंगे एक चमच कलॉंजी एक चमच जीरा एक चमच कलॉंजी एक चमच कलॉंजी एक टॉक्तोड़ों से हम वरुका होने देंगे इसमें हम चार-पाच हरी मेज दालें खटीजी एक ब्याज दालेंगे बारिस कटा हुआ अब इसमें हम एक बड़ा चमच भनिया पॉटर दालेंगे आधा चमच नमस और थोड़ी सेहलती और गरम बताला अब इसमें हम दालेंगे सट्टू जया दोस्तों आपको सट्टू आप बजार बिल जाएगा नहीं तो आप घरवेज बना सकते हैं और अगर सट्टू नमिले तो आप बेशन को मून लीजिए उसको दाल सकते हैं अब हम इसको दो नट चलाएंगे इस तरह से दोस्तों यह मसाला मैंने निकाल लिया है आप चाहिए इसमें अदर्ट लसून का पेष्ट भी दाल सकते हैं मैंने नहीं दाला है तो आप आदा चमच अद्रक और आदा चमच लसून इसका पेष्ट दाल सकते हैं आई अब देखते हमारे आटे का क्या हाल है करीब 20 मिनिट हो चुका है कि इसको भलका गूत लेंगे अज़ादा टाइट होना चीह ना ज्यादा नरम होना चीह आटा अब हम इसकी जो है गोली बना लेंगे अब हम इसको भारेंगे इस तरह से मुस्का टोली टैप बरा देंगे और यह जो मसाला इसको इसके इंतर भारेंगे इस तरह से तरह से भरके से अब जैँ मिक्ता कर देंगे बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल इस तरह से ज़्क्राइब और जो है कहलका गोला बना लेंगे इस तरह से इस तरह से गुल हम सब बनाएंगे आए तब तक हम गयास में जो है अब इसमें दालेंगे एक चुमच वाइल इसमें ला लेंगे मत्यम आज में इसको रखेंगे हम इसको रखेंगे हम इस तरह से अब जो से इसको डब देंगे हैं दीन आज में पार्च मेट की दिए बाच वट बाद चेक करेंगे कर साहे क्या है क्या है इसका अब जो पार्च पर ठोच चुक है देखते हैं क्या हम अगा है अगा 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 इसका अगा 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 शाव गुश्ट पार्ट इसका अगा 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 इसको फिर डख देंगे अगा और दो मिनिट के लिए दो दो मिनिट बाद हम चेक करते रहेंगे कि देखते हैं तो यह पुरी तरह से तयार है तो देखिए इस तरह से इसको चेक करते रहा है तो यह तैयार हो चुके अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसके बाद बनाएंगे हम चूप कि दूस्तों धीमी आज में इसको बनाना है कि पकाना इसके अब हम चूखा बनाएंगे कि दूस्तों आलू उबल चुक है अब हम जो है इसको जो है यह कड़ी में तीर लाल रखाए अब इस में हम थोड़ा सा राई डालेंगे अब है कि अब है कि अब हम इस पर ओनियन दालेंगे प्याज दालेंगे करीब एक प्याज कि अब है कि मध्य माश रखना है दोस्तों और इसके अलावा जो है एक चम्मत जो है हम जो है इसमें लाल में और नमक जो है साथ अंसार और एक चम्मत गरम मसाला और ठोड़ी अंदी इस तब तक क्या हम अपने अगों को मसल लेंगे आज पीशना मसल लेंगे इस तरह से अब जोस्तों ये तीन-चार बेट होचे कि आप इसमें आलो मसले वे दाल देंगे आप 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 कर दो कि अधनिया उपाज दाल देंगे आप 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 कर आप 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 कि दोस्तों गर्बागान खाई यह देखिए तैयार है चोका तैयार है प्लेटी तैयार है और यह आप सॉस ले लिजिए घर में बना सकते हैं तो यह हमारा तैयार हो कि आई एम तोड़के देखते अंदर कैसे हैं क्या हाल है कि देखिए बिल्कुल पख चुका है बिल्कुल तो अब इसे घर्मा घर्म खाईए और मुझे बताईए कैसा लगा आपको तो दोस्तों इसी के साथ मुझे इसकार कम से जाने की इजाज़त देजिए नमस्कार जैहेंद क्या हुआ है